नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप हैं news4nation पर। तेजस्वी यादव ने बिहार में चौंकाने वाले नतीजों की बात कही थी। अगर ओवरऑल देखिए तो चौंकाने वाले नतीजे हैं। बत्तीस सीटों पर इस वक्त जो है एनडीए यानी कि बीजेपी, जदयू और गठबंधन के जो दल हैं वो आगे चल रहे हैं और आठ पर चल रही है आगे बिहार में इंडिया ब्लॉक तेजस्वी यादव की अगुवाई में। तेजस्वी यादव ने बहुत कमाल नहीं किया है, दो सौ इक्यावन से ज़्यादा सभाएं की और सिर्फ चार पर उनको बढ़त है फिलहाल। अभी जीते तो एक भी नहीं है, लेकिन आ, वो चार सीटें जिसके बारे में हमने आपको तमाम सुबह से लगातार हम अपडेट दे रहे हैं। लेकिन मीसा भारती ने जो है चौंका दिया है। तीसरी दफे जब वो चुनाव लड़ रही थी तो Ramkripal Yadav को हैट्रिक लगाने से उन्होंने रोक दिया और वो चुनाव जीतती हुई नजर आ रही हैं। और मीसा भारती ने तो इसको लेकर के ऐलान भी कर दिया है कि वो चुनाव जीत गई हैं। मीसा भारती ने बड़ी जीत हासिल की है पाटलिपुत्र सीट पर। आ, वैसे ही जैसे पप्पू यादव लगातार जीत की तरफ आगे जा रहे हैं बहुत तेजी से पूर्णिया में। और देखिए मीसा भारती ने पाटलिपुत्रा को लेकर जो संदेश दिया कि पाटलिपुत्र की जनता को पाटलिपुत्र की जीत समर्पित, समर्थन अटूट, धन्यवाद पाटलिपुत्र। और मीसा भारती ने अपनी तस्वीर साझा की है और वो जीत की तरफ, जीत को लेकर के आश्वस्त हैं। अब देखिए ये पाटलिपुत्रा की सीट को लेकर के जो टैली वो दिखाते हैं आपको। देखिए 19 में जब चुनाव हुए थे तो वहाँ पर अंतिम के राउंड्स में जो है वो Ramkripal Yadav जो है वो अचानक से बढ़त बनाई उन्होंने और करीब करीब जो है पैंतालीस हज़ार वोटों से वो चुनाव जीत गए थे। इस बार ऐसा नहीं हो रहा है। इस बार मीसा भारती ने जो अपने लिए ट्रेंड स्थापित किया है उस ट्रेंड की तरफ वो लगातार जा रही हैं। मीसा भारती को फिलहाल जो कुल वहाँ पे काउंटिंग हो चुकी है करीब करीब सात लाख वोटों की, उसमें से मीसा भारती को तीन लाख नवासी हज़ार सात सौ जो है उन्यासी वोट आ चुके हैं और उनको मार्जिन है रामकृपाल से सत्तावन हज़ार छः सौ छत्तीस वोटों की। जबकि Ramkripal Yadav की बात करें तो यहाँ पर उनको तीन लाख इकतीस हज़ार आठ सौ तैंतालीस वोट उनको आए हैं। अब देखिए ओवरऑल अगर यहाँ पे फिगर आउट थोड़ा करके देखिए, थोड़ा और विस्तार से देखें यहाँ पर, तो यहाँ इस सीट पर जो है कुल जो है वो तेईस नोटा को लेकर कुल तेईस प्रत्याशी थे, बाईस कैंडिडेट और एक नोटा। नोटा को इस सीट पर जो है वो तीन हज़ार पाँच सौ छप्पन वोट आए हैं, जबकि ओवरऑल जो वोटों की गिनती यहाँ पर हुई है वो करीब करीब सात लाख तिहत्तर हजार सात सौ सैंतीस वोटों की हो चुकी है। अब वोट शेयर के हिसाब से अगर देखें इस सीट को तो आप समझेंगे कि मीसा भारती जो है उनको कुल जो वोट कास्ट हुआ है, जो अब तक जो ईवीएम से निकल के बाहर आ चुका है, उसमें से पचास फीसदी से ज़्यादा जो है उनको उनके पाले में आए हैं, जो कि पचास दशमलव तीन चार फीसदी होता है, जबकि Ramkripal Yadav उनसे करीब करीब जो है वो सवा सात परसेंट पीछे चल रहे हैं और उनको बयालीस दशमलव आठ नौ फीसदी जो है कुल वोट आया है। जबकि बाकी के जो प्रत्याशी हैं वो बहुत रेस में नहीं है, लेकिन वहाँ पर जैसे हिंदुस्तानी हिंदुस्तान विकास दल है, राष्ट्रीय जन सम, जन संपवना पार्टी है, बहुजन समाज पार्टी है, अपना किसान पार्टी है और यहाँ पर ए I am I am जो है, ये तमाम पार्टियों ने भी अच्छा खासा वोट काटा है वहाँ पर और दो दो तीन तीन पाँच पाँच हज़ार का इस तरीके से मार्जिन क्रिएट हुआ है जिसने रामकृपाल के लिए जो है मुश्किलें खड़ी की। बिहार की बात करें तो Ramkripal Yadav की जो सीट है पाटलिपुत्र, उस सीट के हिसाब से देखें तो आ, सबसे ज़्यादा प्रत्याशी अगर किसी एक सीट पर बिहार के अंदर चुनाव लड़ रहा था तो वो पटना की पाटलिपुत्र सीट थी। रंजन यादव का अचानक से साथ आ जाना लालू यादव के साथ, वो क्योंकि लालू यादव को रंजन यादव ने एक ज़माने में चुनाव हराया था पाटलिपुत्रा से, उनका साथ आना बड़े यादव नेता के तौर पर रहे हैं, तो वो रिफ्लेक्ट हुआ है मीसा भारती के साथ में और मीसा भारती यहाँ पर चुनाव जीत चुकी हैं और इसका बस ऐलान होना बाकी रह गया है। यहाँ पर पचास फीसदी से ज़्यादा जो से ज़्यादा जो वोटों की गिनती हुई है उसमें ये आंकड़ा जो है रिफ्लेक्ट हो रहा है, जबकि अब करीब करीब दो लाख से, से कम वोटों की गिनती होना बाकी है। हालांकि इस पर थोड़ा लेट अपडेट होता है, जो हमारे पास जानकारी आ रही है कि अब बस अंतिम के एक दो राउंड बचे हुए हैं और उसमें जो आंकड़े आएंगे वो सबको चौंका रहे हैं। बिहार की बात करें तो बिहार में बहुत चौंकाने वाले नतीजे सामने आए हैं। जदयू 12, बीजेपी 12, यानी कि 24 पर ये छोटे भाई और बड़े भाई जो है वो जीतते नजर आ रहे हैं। चिराग पासवान ने शानदार जीत हासिल की है, पाँच में से पाँच का स्ट्राइक रेट है उनका। जबकि उसके अलावा अगर दूसरे दलों की तरफ देखें तो उसमें आप देखेंगे आरजेडी चार पर है, कांग्रेस तीन पर है, लेफ्ट की पार्टी दो सीटों पर आगे चल रही है। पार्टी जो है पूर्णिया से पप्पू यादव को बड़ी बढ़त हो गई है और इस तरीके से जो है बिहार की चालीस सीटों के जो चुनावी नतीजे हैं वो तेज़ी से जो हैं वो अब जीत और हार में बदलते जा रहे हैं। जो रुझान थे वो बहुत तेज़ी से ऐसे बदल रहे हैं। फिलहाल इतना ही, देखते रहिए news4nation. नमस्कार।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।